Welcome back to the channel one I hope you guys are doing absolutely fine. ये कहानी उस टाइम की है जब किस्मत पहली बार अपने साथ थी। चैनल पे तीन लाख सब्सक्राइबर्स हो गए थे और अब लग रहा था 500 के भी जल्दी हो गए और उसके बाद एक मिलियन भी। लेकिन मैं free fire और यूट्यूब के साथ इतना बिज़ी हो गया था कि मैं भूल गया था मैं अपनी इकलौती GIRLFRIEND को एक वीक से कॉल किया, मैसेज भी नहीं किया था। और जब मुझे इस चीज का ख्याल आया तब तक बहुत ही लेट हो चुका था। और सच बोलूं तो मैं एक चूहे की तरह सहम गया था क्योंकि मैं जानता था मेरी वाट लगने वाली है। लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई और उसने वही बोला जिसका मेरे को डर था। उसने बोला दोनों में से एक चूज करो, या तो free fire या मैं। और ये सुन के मेरी बोलती ही बंद हो गई। अब आप लोग बोलोगे BIN ZAID भाई तुमने तो free fire को ही चूज किया होगा। साला इतना आसान नहीं था। एक साइड से अगर free fire था, दूसरे साइड से सात साल का रिलेशनशिप था। तो वीडियो आगे देखो, बहुत ही Funny Story टाइम है और आप सच में बहुत ज्यादा हंसने वाले हो। और जिसने अभी तक इस सीरीज के बाकी पार्ट्स नहीं देखे होंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। एंड जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना।
We rise up from the dust and claim our throne.
अपनी पूरी जिंदगी में मेरा सजेशन याद रखना, कभी भी GIRLFRIEND मत रखना। और अगर गलती से ऐसा हो भी गया तो कभी भी उसको Ignore मत करना, वरना तुम्हारी जिंदगी एकदम नरक बन जाएगी। तो ये कहानी उस टाइम की है जब मेरी GIRLFRIEND और मैं एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। दोनों नजदीक में रहते तो हमारी कॉलेज बस भी सेम ही थी और दोनों के बीच झगड़ा होता नहीं था क्योंकि झगड़े का कोई रीजन था नहीं। मतलब सब कुछ एकदम सही चल रहा था। लेकिन अचानक हम दोनों की लाइफ में एंट्री होती है free fire की, जिसको तुम्हारी भाभी गेम नहीं सोतन बोलती थी। और मेरे को आज भी याद है free fire आते ही चीजें एकदम बदलने लग गई। जो कपल कॉलेज बस में बात करते करते घर जाते थे वो अब बस में बात ही नहीं कर पाते थे, क्योंकि तुम्हारे भाई को कॉलेज बस में गेम खेलने में बड़ा मजा आता था। मतलब जो टाइम में सिर्फ GIRLFRIEND को देता था वो अब धीरे धीरे बटने लग गया। लेकिन अभी गेम का नशा थोड़ा कम ही था तो GIRLFRIEND को भी टाइम देता था। और उसी कॉलेज के सफर में तुम्हारा भाई BIN ZAID से BIN ZAID GAMING बन गया और बहुत टाइम तक ऐसा ही चलता रहा। लेकिन GIRLFRIEND ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया और यहाँ तक कि चैनल पे दो लाख सब्सक्राइबर्स भी पहुंच गए थे। लेकिन अब मैं पांच लाख सब्सक्राइबर का सपना देखने लग गया और ज्यादा सीरियस हो गया। और मेरे को आज भी याद है एक दिन कॉलेज बस में GIRLFRIEND कुछ इंपॉर्टेंट बात बोल रही थी और मैं गेम खेलने में इतना मगन था कि मैंने कुछ सुना भी नहीं। और ये देखने के बाद वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गई। उसने मेरे को पूछा ज़ैद मैं अभी क्या बोल रही थी। अब आप लोग ही बोलो मैं क्या बोलता, मेरे को घंटा कुछ पता नहीं था। और मेरा कुछ सुनने से पहले ही उसने मेरा फोन छीन के चलती गाड़ी से बाहर ही फेंक दिया। और ये देख के मैं एकदम शॉक हो गया। मैंने लाइफ में पहली बार GIRLFRIEND का ऐसा चेहरा देखा था। और मैंने चुपचाप बस ड्राइवर को बस रोकने को बोला और जब मैं नीचे उतरा मैंने फोन देखा तो उसका डिस्प्ले टूट गया था। और सच बोलूं तो ये देख के मेरे को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आया, लेकिन मैंने उसको ज्यादा कुछ नहीं बोला क्योंकि मैं जानता था सीधा उंगली गेम पे ही उठेगी। अब टाइम गुजरता गया और मैं अब फ्रेंड्स के साथ पीछे बस में बैठ के गेम खेलता था, एकदम GIRLFRIEND से दूर। मतलब अब गेम की वजह से हम दोनों एक दूसरे से दूर हो गए थे। और यही करते करते टाइम ऐसा आ गया कि गेम की वजह से लड़ाई होना शुरू हो गया। लेकिन दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे तो मैं कुछ करके लड़ाई को शांत कर देता था। फिर उसके बाद इंटरनेट ही बंद हुआ और फिर कोविड भी आ गया और इस चीज़ की वजह से लड़ाइयाँ और भी ज़्यादा बढ़ने लग गई। और इंटरनेट जब वापस रेस्टोर हुआ, फिर भी कॉलेज बंद ही थे क्योंकि कोविड चल रहा था। और दिन भर घर पे ही बैठना होता था तो मैं यूट्यूब और free fire में और भी ज़्यादा सीरियस हो गया। और देखते ही देखते हमारा चैनल बहुत ही ज़्यादा ग्रो हो गया और हम छह लाख सब्सक्राइबर्स भी पहुँच गए। लेकिन इस दौरान मैंने एक हद ही कर दी। मैं free fire में इतना बिज़ी हो गया था, मेरे को एक वीक तक याद भी नहीं था GIRLFRIEND को कॉल करना। मतलब आपके पास फ़ोन भी है, इंटरनेट भी है, फिर भी आप एक वीक के लिए अपनी GIRLFRIEND को भूल गए। और मैं ये चीज़ जानता था इस बार मेरे को कोई नहीं बचा सकता। लेकिन मैंने बहुत हिम्मत जुटा के उसको फाइनली कॉल किया और उसने फ़ोन बहुत ही गुस्से से उठाया और उसने एक ही बात बोली, अगर तुम्हें मेरे साथ रहना है तुम्हें गेम को छोड़ना पड़ेगा, या तो गेम चूज़ करो या तो मुझे, और अगर तुमने गेम चूज़ किया उसके बाद ज़िंदगी भर मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाना। और ये सुन के मेरी बोलती एकदम बंद हो गई क्योंकि दोनों में से एक चूज़ करना आसान नहीं था। एक साइड से था सात साल का रिलेशनशिप और दूसरे साइड से था free fire. और सच बोलूँ तो मैंने कोई भी जवाब नहीं दिया। और ये देख के उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा और उसने बोला, एक गेम आज मेरी बराबरी कर रही है, क्या मैं उस दिन बोलता ये सिर्फ़ एक गेम नहीं हमारा इमोशन है। और इससे पहले मैं कुछ बोलता उसने सीधे फ़ोन ही ऑफ़ कर दिया। मेरे को सच में उस दिन लगा रिलेशनशिप खत्म है। और फिर बहुत टाइम बाद कुछ करके उसने फाइनली अपना फ़ोन ऑन कर दिया। लेकिन इस बार भी बात सेम ही थी, या तो गेम या मैं। और उसने ऐसा बोला, अगर तुमने आज भी कुछ नहीं बोला तो इसके बाद ज़िंदगी भर हमारी बात नहीं होगी। और उसकी बातों से मैं समझ चुका था इस बार वो बहुत ज़्यादा सीरियस है। तो मेरे को सात साल का रिलेशनशिप बचाने के लिए झूठ बोलना पड़ा। मैंने उसको बोला मैं गेम छोड़ दूँगा लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा, और मैं अब उसको भी टाइम देने लग गया तो सब कुछ ठीक हो गया। लेकिन मैंने गेम बिल्कुल भी नहीं छोड़ा था, ना ही थोड़ा सा भी कम किया था। और उसको ये चीज़ पता था मेरे को शाम को जल्दी सोने की आदत है, तो उसकी नज़रों में मैं सोया होता था। लेकिन वो आदत बदल चुकी थी क्योंकि रात को मैं अब गेम खेलता था। और तीन हफ़्ते हो गए यही करते करते और मैं यूट्यूब पे एक वीडियो भी नहीं डाल पाया। मैं ये चीज़ जानता था अगर मैंने वीडियो डाला तो वो चुड़ैल मेरे को खा जाएगी। और सच बोलूँ तो यूट्यूब के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था, लेकिन मैं लड़ाई भी नहीं करना चाहता था। और फिर हमेशा की तरह मेरे पास सिर्फ़ एक ही ऑप्शन था, जुगाड़। तो प्लान एकदम सिंपल था, उसके दिमाग में गेमिंग का कीड़ा डालना था। और वो भी पता है कैसे, एक लालच देके। मैंने उसको बोला हम लोग free fire साथ में खेलते और इसी बहाने हम लोग साथ में हमेशा बात भी करेंगे। और मैं ये चीज़ जानता था उसको ये बात करने वाला आइडिया एकदम अच्छा लगेगा। और इसी चीज़ की वजह से उसने गेम खेलना स्टार्ट कर दिया। और देखते ही देखते उसको गेम में बहुत ही मज़ा आने लग गया और वो अब मेरे बगैर भी गेम खेलती थी। और सब कुछ एकदम सही हो गया। मैं चैनल पे भी वीडियोस डालना शुरू कर दिया और हम आठ लाख सब्सक्राइबर्स पहुँच गए थे। लेकिन एक दिन हम साथ में खेल रहे थे और साथ में एक गिल्ड का प्लेयर भी था और उस गिल्ड के प्लेयर ने किसी लड़की को इनवाइट किया। मेरे को आज भी याद है जब वो लड़की ग्रुप में आई उसने सीधे बोला, BIN ZAID मैं तुम्हारी बहुत ही बड़ी फ़ैन हूँ और मुझे तुम्हारी आवाज़ से एकदम प्यार है। और ये सुन के तुम्हारी चुड़ैल भाभी का एक ही रिएक्शन था, अच्छा।
तो तुम गेम में यही करने आते हो। और देखते ही देखते वो जो ग्रुप था वो एक लड़ाई का मैदान बन गया और सारी गोलियां मुझ पे ही चलने लग गई। और कुछ समझाने से पहले उसने अपनी गेम को ही डिलीट कर दिया। और दो दिन तक ऐसी लड़ाई हुई, मतलब साला पूछो मत। मैंने उसको बहुत समझाया कि मैं गेम में लड़कियों के साथ नहीं खेलता हूं, लेकिन उसने बिल्कुल भी नहीं माना। वो एकदम बात भी नहीं सुनना चाहती थी। तो मेरे को एकदम गुस्सा आ गया। मैंने उसको सीधे बोल दिया मैं दोनों में से किसी भी चीज को नहीं छोड़ सकता। और मैंने उसको ऐसा बोला जो गेम आपके लिए सिर्फ एक गेम है वो मेरे लिए एक इमोशन है, और मैंने सीधा फोन काट दिया। और फोन काटने के बाद मेरा मूड एकदम खराब हो गया क्योंकि मेरी कोई भी गलती नहीं थी। और सच बोलूं तो फोन काटने के बाद मेरे को लगा था वो कभी भी मेरे को कॉल नहीं करेगी, लेकिन दूसरे दिन अचानक उसका कॉल आया और उसने बोला मेरे से गलती हो गई, अब जल्दी से एक मिलियन पहुंच जाओ। और ये सुन के मेरे को बिल्कुल भी समझ नहीं आया, तो मैंने उसको पूछा अचानक क्या हुआ। उसने बोला मैं सच बोलूंगी, मैं कल पूरी रात आपके चैनल पे लड़कियों के कमेंट्स देख रही थी और आपने किस किस का रिप्लाई किया है, लेकिन वहां पे मेरे को ऐसा कुछ भी नहीं मिला। उल्टा मैंने ऐसे लोगों के कमेंट्स पढ़े जो आपको अपनी इंस्पिरेशन, अपना भाई मानते और आपसे बहुत ज्यादा प्यार करते। तो मैं कैसे उन आठ लाख लोगों का दिल तोड़ सकती हूँ और साथ में आपका भी। और साथ में ये भी बोला जल्दी से एक मिलियन पहुंच जाओ, मेरा पूरा सपोर्ट है आपको। और सच बोलूं तो ये सुनने के बाद मेरी नजरों में उसकी इज्जत और भी बढ़ गई। और उसके बाद फाइनली सब कुछ सही हो गया। और परसों जब हम एक मिलियन फैमिली बन गए तो सबसे पहला केक उसी ने काटा। And thank you so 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 much हमारा एक मिलियन का ड्रीम पूरा करने के लिए। अब हम दो मिलियन की रेस में लग चुके हैं, तो प्लीज भाई लोग जल्दी से वो भी करा दो यार। तो यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो पे एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.